Hello everyone and welcome to the ROSH. और उत्तराखंड का एक चमोली नाम का डिस्ट्रिक्ट है जहां पर संडे को ग्लेशियर फटने की वजह से एक बड़ी तबाही आई है। नंदा देवी नेशनल पार्क से निकलने वाली ऋषि गंगा के ऊपर के एरिया में एक हिमालय का ग्लेशियर टूट गया है और इसके कारण धौली गंगा घाटी और अलकनंदा घाटी में काफी बाढ़ आ गई है। इससे ऋषि गंगा और धौली गंगा के संगम पर एक रैणी गांव है जहां पर एक बिजली बनाने वाली कंपनी है जो कि एक प्राइवेट कंपनी है ऋषि गंगा, उसको काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। ऋषि गंगा पावर प्रोजेक्ट बिजली प्रोडक्शन के लिए चलाया जा रहा था और ये एक प्राइवेट प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट को लेकर काफी टाइम से डिस्प्यूट भी चल रहा था, लेकिन यहाँ पर बिजली प्रोडक्शन का काम शुरू हो गया था। यहाँ पर पानी से इलेक्ट्रिसिटी बनाने का काम चल रहा था और ये प्रोजेक्ट ऋषि गंगा नदी पर बनाया गया है और ये नदी धौली गंगा में मिलती है। अब इस प्रोजेक्ट पे काम करने वाले डेढ़ सौ लोग गायब हो गए हैं, उनका कुछ भी अता पता नहीं है, लेकिन इस प्रोजेक्ट को कितना नुकसान हुआ है उसका अभी अंदाजा लगा पाना काफी मुश्किल है। अभी तक करीब दस लोगों की डेड बॉडीज मिल चुकी हैं। वैसे तो हिमालय रेंज में ये कोई नया हादसा नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि ये एरिया शुरुआती टाइम से ही काफी ज्यादा सेंसिटिव रहा है। कुछ जानकारों का कहना है कि हिमालय का ये सबसे नया पहाड़ और सबसे कमजोर पहाड़ था। इसी के मद्देनजर इस एरिया में कंस्ट्रक्शन का काम पर काफी ज्यादा जोर दिया जाता था। इसकी सेंसिटिविटी को काफी ध्यान में रखते हुए यहाँ पर काम किया जाता था। इसके बावजूद यहाँ पर बड़े लेवल पर कंस्ट्रक्शन का काम होता रहता था अलग अलग तरह से, और इसी की वजह से ये एरिया काफी कमजोर हो गया था और इस तबाही का एक कारण ये भी बताया जा रहा है। एक साल पहले काठमांडू में स्थित International Centre for Integrated Mountain Development ने हिमालय के एरिया को करीब 800 किलोमीटर लंबी पर्वत श्रृंखला में हो रहे बदलावों की स्टडी की थी और रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हिमालय एरिया को दुनिया भर में बढ़ रहे तापमान से काफी खतरा है। उनकी रिपोर्ट में ऐसा कहा गया था कि 1970 से लेकर अभी तक यहाँ करीब 15% तक ग्लेशियर पिघल चुके हैं और जिस तरह से क्लाइमेट में चेंजेस हो रहे हैं, साल 2100 तक हिमालय के 70 से 90% तक के ग्लेशियर पिघल सकते हैं और तब असली तबाही के आने की आशंका जाहिर की जा रही है। ग्लेशियर असल में कई साल, कई दशक, कई शताब्दियों पहले बर्फ जमा होने से बनते हैं। जब पहाड़ इसे नहीं रोक पाता तो ये मलबे के साथ मिलकर बड़ी तेजी से बहना स्टार्ट कर देते हैं और यही चीज तबाही लेके आती है। कई बार कुछ घंटों, दिनों या फिर कई हफ्तों तक ये बहता रहता है और ये जरूरी नहीं है कि ग्लेशियर आपके घर में मौजूद बर्फ की तरह ही पिघले। ग्लेशियर कई बार फट भी जाते हैं। इसकी वजह से हो सकती है भूकंप, भारी बारिश, पानी या बर्फ का प्रेशर बढ़ जाता है। ग्लोबल वार्मिंग से भी ग्लेशियर फटने के कई केसेस सामने आते हैं। अंटार्कटिका इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। जब ग्लेशियर अपने अंदर इन वजह से पानी रोकने में नाकाम होता है तो वो एक साथ बड़ी तेज स्पीड से बहने लग जाता है और यही एक बड़ी तबाही का कारण बनते हैं। ऐसा ही हुआ है उत्तराखंड के चमोली जिले में। इस हादसे में उत्तराखंड की त्रिवेंद्र रावत सरकार ने मुआवजे की घोषणा की है। सीएम रावत ने ऐलान किया है कि मरने वाले लोगों की फैमिली को चार चार लाख रुपए गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाएंगे और साथ ही उन्होंने ये बताया है कि सोलह लोगों को बचाया गया है और एक सौ अस्सी गाय बकरियां भी बाढ़ में बह गई हैं।
इसके साथ ही मोदी गवर्नमेंट ने भी कंपनसेशन देने की घोषणा कर दी है। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से पीएम राहत कोष में से मरने वाले लोगों की फैमिली को दो दो लाख रुपए दिए जाएंगे और घायल होने वाले लोगों को पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने उत्तराखंड में ग्लेशियर टूटने की वजह से मरने वाले लोगों के लिए एक सिंपैथी जताई है और साथ ही ये भी कहा है कि वो उत्तराखंड की हर टाइम मदद करने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने यूपी में भी हाइड्रो पावर डिपार्टमेंट को अलर्ट कर दिया है क्योंकि गंगा नदी यूपी में एक हजार किलोमीटर तक का सफर तय करती है और जिस नदी में बाढ़ आई है वो है अलकनंदा नदी, जो कि गंगा की सहायक नदी है। उत्तराखंड के सीएम ने एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है। उन्होंने कहा है कि अगर आप किसी एरिया में फंसे हुए हैं और आपको किसी तरह की मदद चाहिए तो इस नंबर पर जरूर कॉल करें। हेल्पलाइन नंबर आपको स्क्रीन पर मिल जाएंगे। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि घटना के बारे में पुराने वीडियो से अफवाहें ना फैलाई जाएं। आईटीबीपी के स्पोक्समैन विवेक पांडे ने बताया कि 200 जवान उनके हेल्प काम में जुटे हुए हैं और एक टीम इंसिडेंट वाले प्लेस पर मौजूद है और दूसरी जोशीमठ के पास तैनात है जो लोगों को जागरूक करने का काम कर रही है। सिचुएशन उनके कंट्रोल में है और कम से कम नुकसान हो इसके लिए कोशिशें जारी हैं। इसके साथ ही अलकनंदा नदी के किनारे बसे लोगों को वो जगह खाली करने के लिए जल्द से जल्द कहा गया है। और अब अलकनंदा नदी का बहाव जो है थोड़ा कंट्रोल में आ गया है, पहले से कम हो गया है। रेड अलर्ट अब भी जारी है, पानी का बहाव एक मीटर अब भी ऊपर है लेकिन पहले से थोड़ा नॉर्मल है। चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए मोर अपडेट्स के लिए। और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर करें, साथ ही साथ इसे शेयर करना ना भूलें। इससे रिलेटेड कोई सजेशन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thanks for watching, see you in the next one.